हेलो स्टूडेंट्स, आज हम आपके सामने ट्रिग्नोमेट्री से रिलेटेड सम्स शो करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास जो सम है x sine 90 minus theta cot 90 minus theta equal to cos 90 minus theta. Find the value of x. इसमें हमें इस एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है। तो सबसे पहले हमारे पास साइन 90 माइनस थीटा, हमें मालूम है जो 90 वाले क्वाड्रेंट में जो साइन होता है वो कोस में चेंज हो जाता है, जो कोट होता है वो टेन में, और जो कोस होता है वो साइन में चेंज हो जाता है। तो सबसे पहले हमारे पास जो साइन है साइन 90 माइनस थीटा वो हमारा कोस में चेंज हो जाएगा, cot 90 minus theta tan में चेंज हो जाएगा और cos 90 minus theta sine theta में चेंज हो जाएगा। एक्स कोस थीटा, अब टेन थीटा को हम चेंज करेंगे साइन थीटा अपॉन में cos theta equal to sine theta. अब हमारे पास कोस थीटा से कोस थीटा कट हो जाएगा, x sine theta equal to sine theta. X sine theta इस साइड जाकर मल्टीप्लाई में है, इधर इधर जाकर डिवाइड हो जाएगा साइन थीटा। साइन थीटा से साइन थीटा कट हो जाएगा, एक्स की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी वन, हमारा वन आएगा आंसर। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है sine, second question sine x minus twenty degree equal to cos three x minus ten degree. हमें वैल्यू फाइंड करनी है एक्स की। तो एक्स की वैल्यू फाइंड करने के लिए सबसे पहले हमें इन दोनों को सेम बनाना होगा। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, इसको साइन को हम कोस में कन्वर्ट करने के लिए हम इसको साइन को ऐसे लिख सकते हैं cos 90 degree minus x minus twenty, क्योंकि जब कोस चेंज होगा तो साइन कोस 90 माइनस थीटा लिखेंगे तो इसका आंसर अगेन क्या आएगा, साइन थीटा। तो हमारे पास कोस 90 माइनस थीटा मैंने इसको लिख लिया है equal to cos three x minus ten. अब हमारे पास कोस और कोस सेम हो गए हैं। अब हम नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, इसको पहले ओपन कर लेंगे, 90 minus x minus minus plus twenty equal to cos three x minus के टेन। कोस 90 और twenty one hundred ten minus x degree equal to cos three x minus ten degree. अब हमारे पास ये कोस और कोस सेम है, इसको हम कट कर देंगे। हमारे पास क्या आएगा, this equal to this, यानी कि 110 minus x equal to three x minus के टेन। अब हमारे पास जो कांस्टेंट डिजिट है उसको एक साइड, वेरिएबल को एक साइड कर देंगे। थ्री एक्स इस साइड आएगा माइनस के, प्लस का है इस साइड चेंज करेगा तो अपना साइन चेंज कर कर चेंज करेगा। प्लस के थ्री एक्स है, माइनस के थ्री एक्स हो जाएंगे जब ये साइड चेंज करेगा। अब वन हंड्रेड टेन हमारा प्लस का है, जिसके आगे कोई साइन ना हो उसके आगे प्लस का साइन होता है, तो ये हमारा प्लस का है, ये अपनी जब साइड चेंज करेगा तो अपना साइन चेंज करेगा। प्लस का है तो उधर जाके माइनस का होगा, माइनस के वन हंड्रेड टेन, तो minus minus plus, minus minus plus, लेकिन साइन हमारा माइनस का ही शो होगा क्योंकि ऐड वाले सब में हमारे पास जो ग्रेटर डिजिट के आगे साइन होता है वही शो होता है। और जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा जो साउंड मुंह से आती है हमारी वो वाला साइन शो होता है। जैसे प्लस प्लस प्लस, तो लास्ट में साउंड क्या है plus, plus minus minus, last में साउंड क्या है माइनस, तो आप माइनस शो करोगे। माइनस माइनस प्लस, लास्ट में प्लस की साउंड है तो आप प्लस शो करोगे। माइनस माइनस बड़े डिजिट का साइन नहीं लगाओगे, बड़ी डिजिट का साइन तब लगाओगे जब आप एडिशन करोगे, ऐड करोगे। ऐड में बड़ी डिजिट का साइन शो होता है और मल्टीप्लाई में जो रूल्स हैं plus plus plus, plus minus minus, जो थर्ड नंबर पे हमारे माउस से साउंड आ रही है वो वाला हमारा साइन शो होता है। तो इसमें हम थ्री और four, four x equal to minus minus plus, यानी कि साइन हमारा बड़े का माइनस आएगा और वैसे हम इसको ऐड करेंगे तो हमारे पास हो जाएगा वन ट्वेंटी। माइनस से माइनस हमारा कट हो जाएगा, x equal to one twenty. अब ये फोर हमारा इधर मल्टीप्लाई में है, इधर जाके डिवाइड में। एक चीज़ हमने याद रखनी है, ये सम्स लीनियर इक्वेशन में आपके पास आएंगे। जो चीज़ इधर प्लस होती है वो उस साइड जाकर माइनस, जो चीज़ इधर मल्टीप्लाई होती है वो उस साइड जाकर डिवाइड, जो चीज़ इधर डिवाइड होती है वो उस साइड जाकर मल्टीप्लाई। ये सब आपको लीनियर इक्वेशन में रीड करने को मिलेगा। सेम वही पैटर्न हमारा यहाँ पर भी यूज़ हो रहा है। तो आप यहाँ पर कटिंग करोगे, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व जीरो, एक्स की वैल्यू आपके पास आई थर्टी, आपका ये एक्स की वैल्यू आपके पास फाइंड हो गई। अब नेक्स्ट सम हमारे पास है three x, three x, three x equal to secant theta and three upon x equal to tan theta and find the value of a. आपको वैल्यू फाइंड करनी है nine x square minus one upon x square की, इसकी आपको वैल्यू फाइंड करनी है। तो सबसे पहले आपको ये चीज़ आपको मेक करनी पड़ेगी। ये चीज़ कब मेक होगी? जब आपका यहाँ पर थ्री का होल स्क्वायर होगा, थ्री थ्री नाइन बनेगा, एक्स का भी होल स्क्वायर चाहिए, वन अपॉन एक्स की भी होल स्क्वायर चाहिए। तो आप क्या करोगे, इसको फर्स्ट इसको सेकंड डिजिट शो कर लोगे। अब आप क्या करोगे, पहले तो आप फर्स्ट का स्क्वायर बोथ साइड कर दो, फर्स्ट इक्वेशन में स्क्वायर बोथ साइड, तो आपके पास हो जाएगा थ्री एक्स की square and secant square theta, three nine x की square and secant square theta. अब आप इस सेकंड इक्वेशन की भी स्क्वायर बोथ साइड कर दो, सेकंड इक्वेशन में square both side, three upon x की whole square equal to tan square theta, three three ज़ा nine x square equal to tan square theta. अब आप इन दोनों को यहाँ पर देखो क्या किया हुआ है, सब्सट्रैक्ट किया हुआ है, बीच में माइनस का साइन है, तो आप भी इसको सब्सट्रैक्ट करोगे तो आप लिखोगे subtract first and second equation. अब आपने फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन को आपने माइनस करना है। इसको आप थर्ड मान लो, third and fourth equation, third और फोर्थ इक्वेशन को आपने माइनस करना है। तो आपकी थर्ड इक्वेशन क्या है, nine x square secant square theta and ये है nine x square tan square theta. Nine x square minus nine upon x square equal to secant square theta minus tan square theta. अब आपके पास ये आ गया, आप नाइन कॉमन ले सकते हो, नाइन आपने कॉमन ले लिया, x square minus one upon x square आपके पास शो हुआ और इधर आपके पास ये फॉर्मूला बन गया secant square minus tan square equal to one होता है। तो आपको ऊपर देखो, आपको यही फाइंड करना था तो हमने ये फाइंड कर लिया। ओके, अब नेक्स्ट सम हम आपको करवाएंगे। नेक्स्ट सम आपके पास है साइन थीटा, नेक्स्ट सम आपके पास है साइन थीटा, फोर्थ सम आपके पास है साइन थीटा अपॉन में वन प्लस कॉस थीटा। आपने इसको सिंप्लीफाई करना है, सिंप्लीफाई करना है आपने इसको। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको रैशनलाइजेशन करेंगे। जब इसमें रैशनलाइजेशन होता है तो यहाँ का साइन चेंज हो जाता है, यहाँ प्लस है, आप यहाँ माइनस लगाओगे, one minus cos theta, one minus cos theta, sine theta one minus cos theta and नीचे आपका क्या होगा, वन की square minus cos square theta. Okay student, अब हमारा जो ये है ये तो आपका फॉर्मूला बन जाएगा। आपके पास क्या आएगा, sine theta One minus cos theta upon में sine square theta. Okay student, आपका एक साइन कट हो जाएगा और वन साइन आपका यहाँ पर रिमेन रहेगा। One upon sine theta minus के कॉस थीटा अपॉन में sine theta, this cosecant theta और this cot theta, ये आपका आ जाएगा आंसर। ओके स्टूडेंट्स, अब नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन है, from the given figure find the value of a cosecant A plus cot A. आपको इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है। आपको गिवन है ए बी की वैल्यू सी, बी सी की value A and A C की वैल्यू आपको बी गिवन है। तो आपको किसकी वैल्यू फाइंड करनी है, cosecant A plus cot A की वैल्यू फाइंड करनी है। तो जैसा कि आपको पता है कोसिकेन ए साइन का उल्टा होता है, साइन का रिवर्स है। साइन, साइन की हमारे पास जो होती है परपेंडिकुलर अपॉन हिपोटेंस, तो परपेंडिकुलर हमारे पास यहाँ पर क्या है, दिस परपेंडिकुलर ए, हिपोटेंस क्या है बी। तो आप यहाँ से कोसिकेन ए फाइंड कर सकते हो, इसका उल्टा यानी कि B upon A. Okay student, अब हमारे पास कोट ए पूछा है। कोट ए, सबसे पहले कोट ए निकालने से पहले हम टेन निकालेंगे। टेन ए, टेन ए का फॉर्मूला हमारे पास होता है परपेंडिकुलर अपॉन में बेस। परपेंडिकुलर हमारा ए है, बेस हमारा सी है, तो ए अपॉन सी। इसी तरह हमारा कोट टेन का अपोजिट होता है, उल्टा होता है, रेसिप्रोकल। तो आपके पास कोट की वैल्यू यहाँ पर आएगी सी अपॉन ए, बस आप इसकी वैल्यू यहाँ पर पुट कर दोगे, B upon A plus C upon A, this is your answer. आप ए एलसीएम ले सकते हो इसमें, A B plus C, this your answer. Okay students, अब नेक्स्ट, नेक्स्ट सम आपको गिवन है, आपको इसमें पी एस दे रखा है, P S, P S given P S forty centimetre. आपको पी एस जो है वो फोर्टी सेंटीमीटर दे रखा है, fourteen, this fourteen centimetre. Okay, figure में आपको थर्टीन सेंटीमीटर दिस दे रखा है और फाइव सेंटीमीटर दिस दे रखा है। आपको टेन ए की वैल्यू फाइंड करनी है, आपको टेन ए की वैल्यू फाइंड करनी है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम फिगर में देखेंगे कि फिगर में हमें क्या चीज़ समझ आ रही है। सबसे पहले हमारे पास पी एस फोर्टीन है, तो आप लिखो P S equal to fourteen centimetre. सबसे पहले हमने पी एस लिखा। नेक्स्ट हमारे पास हमें पता है पी एस जो है वो पी टी और टी एस से मिलकर बना है, P T plus T S से मिलकर बना है। हमने इसको यहाँ से डिवाइड कर दिया। ओके स्टूडेंट, यहाँ से हमने इसको डिवाइड कर दिया क्योंकि हमने इसको क्या बना लिया, एक रेक्टेंगुलर शेप बना ली।
अब हमारे पास यहाँ पर 14 सेंटीमीटर, इन दोनों की एडिशन जो है हमारे पास 14 सेंटीमीटर है। अब हमारे पास P और T, यहाँ पर जब भी हमारा रेक्टेंगल होता है हमें पता है रेक्टेंगल में आमने सामने की जो हमारी रेखाएं होती हैं वो साइड्स होती हैं जो आमने सामने की, वो इक्वल होती हैं। तो अगर ये फाइव है तो ये भी फाइव होगा, अगर ये कुछ भी गिवन है हमारे पास थ्री गिवन होता तो ये भी थ्री होता, तो हमारे पास ये फाइव गिवन है तो ये भी फाइव है, यानी कि हमारे पास पी टी की वैल्यू आपके पास गिवन है फाइव सेंटीमीटर। तो आप इस फाइव सेंटीमीटर को यहाँ पुट कर दोगे पी टी की वैल्यू में, five centimetre plus T S equal to fourteen centimetre. अब आप यहाँ पर टी एस फोर्टीन सेंटीमीटर में से आपका फाइव सेंटीमीटर लेस होगा, आपके पास टी एस आएगा नाइन सेंटीमीटर। अब आपके पास टी जो एस है वो फाइव नाइन सेंटीमीटर आ गया, टी एस, टी से लेके एस तक आपके पास नाइन आ गया। ओके स्टूडेंट्स, आगे आगे देखिए अब आप पी क्यू की स्क्वायर, पी क्यू की स्क्वायर, अब हमें इसको फाइंड करना है पी क्यू को। पी क्यू की स्क्वायर हमारी किसके इक्वल होगी, पाइथागोरस थ्योरम के according P Q P R की square equal to P Q की square plus P R Q की स्क्वायर। आपकी जो पाइथागोरस थ्योरम होती है उसके अकॉर्डिंग आपके पास क्या होता है, हिपोटेन्यूज के स्क्वायर इक्वल टू परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। अब हमारे पास यहाँ पर पी आर की square equal to P Q की स्क्वायर प्लस आर क्यू की स्क्वायर, क्योंकि हमें फाइंड करना है पी पी क्यू, तो आप पी क्यू को इसी साइड रहने दोगे, पी क्यू को इसी साइड रहने दोगे, फॉर्मूला बना लोगे पी क्यू का, पी आर की स्क्वायर माइनस आर क्यू की स्क्वायर। आपके पास पी आर की स्क्वायर जो आपके पास है वो थर्टीन है, थर्टीन की स्क्वायर, और आर क्यू की स्क्वायर आपके पास फाइव की स्क्वायर। अब आपके पास थर्टीन की जो स्क्वायर आएगी वो आएगी one sixty nine, one sixty nine और फाइव की स्क्वायर आएगी ट्वेंटी फाइव। ओके स्टूडेंट्स, अब आपके पास जो आएगा one sixty nine minus twenty five, one four four. आपके पास हमारे पास आ जाएगा पी क्यू इक्वल टू इसका रूट पी क्यू की स्क्वायर आपके पास आ जाएगा वन फोर फोर और पी क्यू का आएगा आपके पास इसका रूट तो आपके पास आ जाएगा twelve. P Q equal to twelve. P Q आपके पास ट्वेल्व फाइंड आउट हो गया है। अब आपके पास पी क्यू अगर ट्वेल्व है तो आपके पास टी आर भी ट्वेल्व होगी, ट्वेल्व सेंटीमीटर, ट्वेल्व सेंटीमीटर। अब हम इसमें टेन ए फाइंड करना है। टेन ए फाइंड करने के लिए हमें क्या चाहिए है? टेन ए फाइंड करने के लिए हमें ऊपर चाहिए है परपेंडिकुलर और नीचे चाहिए है बेस, परपेंडिकुलर अपॉन में बेस। अब हमारे पास जो परपेंडिकुलर है वो तो है टी आर, टी आर हमारे पास परपेंडिकुलर है, दिस टी आर परपेंडिकुलर, और हमारे पास जो बेस है वो है पी क्यू, पी क्यू हमारे पास बेस है, पी क्यू बेस और परपेंडिकुलर हमारे पास क्या है टी आर। ओके स्टूडेंट्स, तो अब आप लिखोगे टी आर अपॉन में T S. This this angle tan A हमें फाइंड आउट करना था, टेन ए हमारा यहाँ था, इसीलिए हमने इस वाली, ये वाली डिजिट को हमने, ये वाली साइड हमने इसको जोड़ा और इस वाले एंगल को हमने बना लिया। अब हमें इसी तरह आर एस और टी आर और एस टी सब कुछ हमने फाइंड करा और इसको निकाला। तो अब हमारे पास टी आर अपॉन में टी एस हमारे टेन ए निकालने के लिए हमें जो चाहिए था वो हमारे पास है। तो अब टेन आर, टेन आर जो हमारे पास है वो है twelve centimetre and T S हमारे पास है नाइन, टेन ए। अब हम इसकी कटिंग कर देंगे, टू फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व एंड थ्री थ्री ज़ा नाइन, फोर अपॉन थ्री। अब हमारे पास क्या फाइंड आउट हुआ है, tan A four upon three. हमारे पास टेन ए फाइंड आउट है फोर अपॉन थ्री। इस तरह हमारा ये क्वेश्चन कंप्लीट है। अगेन एक बार से दोबारा से रिवाइज करना चाहूँगी मैं ये क्वेश्चन को। इस क्वेश्चन में इस डायग्राम को अच्छे से देखिए। ये डायग्राम में हमने इस चीज़ को मेक करा है, ओनली ये डायग्राम था, इस चीज़ को हमने खुद से मेक करा है। ये वाली साइड और ये वाली साइड को हमने इक्वल मानना है क्योंकि ये एक स्क्वायर की रेक्टेंगल की साइड है जिसमें रेक्टेंगल की आमने सामने वाली साइड्स जो होती हैं वो इक्वल होती हैं, इसीलिए हमने इस वाली साइड को फाइव शो करा है। और ये साइड शो करने के बाद हमें इस चीज़ को फाइंड करना है। इस चीज़ को फाइंड करने के लिए हमें सबसे पहले इस चीज़ को फाइंड करना पड़ेगा पी क्यू को, और ये फाइंड आउट करने के लिए हमारे पास ये दो चीज़ें हमें गिवन हैं। हम इजीली इसको फाइंड कर सकते हैं पाइथागोरस के द्वारा। कर्ण का स्क्वायर लंब का स्क्वायर हिपोटेंस का स्क्वायर इक्वल टू बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। अब हम ये चीज़ फाइंड करके ये चीज़ से ये वाली वैल्यू हम टी आर की वैल्यू हम लिख लेंगे, टी आर की वैल्यू यहाँ लिख लेंगे। अब टी आर की वैल्यू भी होगी और यहाँ से हम इसकी वैल्यू भी फाइंड कर लेंगे, क्योंकि हमारे पास ये दोनों इक्वली डिवाइड है। तो हमारे पास P T plus T S equal to fourteen centimetre था, तो पी टी हमें पता है कि ये वाली साइड इसके इक्वल है, तो ये फाइव है, तो इससे हम ये वाली साइड भी फाइंड कर लेंगे। जब हमारे पास ये दोनों साइड्स फाइंड हो जाएंगी तो उसके बाद हम टेन ए आराम से लिख सकते हैं, क्योंकि टेन ए का हमें फॉर्मूला पता है कि हमारे पास टेन ए का फॉर्मूला होता है परपेंडिकुलर अपॉन में हमारे पास होता है बेस। तो इस तरह हम टेन ए को ईजिली फाइंड आउट कर लेंगे। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट सम हमारे पास दिस हमें गिवन है A D equal to three centimetre और B D equal to four centimetre and C B equal to twelve centimetre and find the value of a tan theta. यहाँ पे भी हमें टेन थीटा की वैल्यू फाइंड करनी है। तो सबसे पहले हमारे पास ए डी जो हमें गिवन है वो कितना है, थ्री सेंटीमीटर। तो आप यहाँ पर थ्री सेंटीमीटर लिख लोगे। ए डी हमारे पास थ्री सेंटीमीटर है। नेक्स्ट हमारे पास बी डी, अब हमारे पास बी और डी फोर सेंटीमीटर गिवन है एंड नेक्स्ट हमारे पास सी और बी ट्वेल्व सेंटीमीटर गिवन है। This sides हमें गिवन है। अब हमें वैल्यू फाइंड आउट करनी है टेन थीटा की। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें पता है कि ए बी का whole square equal to A B का whole square equal to A D का whole square plus B D का होल स्क्वायर। तो सबसे पहले आप पाइथागोरस थ्योरम लगाओगे, ए बी की square equal to A D की स्क्वायर प्लस बी डी की स्क्वायर, यानी कि यहाँ पर आपके पास आ जाएगा थ्री की होल स्क्वायर प्लस फोर की होल स्क्वायर, थ्री थ्री ज़ा नाइन एंड फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, ट्वेंटी फाइव। ए बी आपके पास आएगी ट्वेंटी फाइव, ए बी आपके पास आएगी फाइव। तो आपके पास ए बी फाइंड आउट हो गई है। अब आपके पास आपको पता है कि टेन थीटा आपके पास कैसे फाइंड आउट होगा, जब आपके पास ऊपर क्या होगा परपेंडिकुलर, नीचे क्या होगा हिपोटेंस। अब आपके पास थीटा फाइंड आउट करना है, थीटा हमारा यहाँ से फाइंड आउट करना है। तो इसके लिए हमारे पास जो है, अब हमारे पास ए बी की वैल्यू आ चुकी है फाइव, अब हमारे पास फाइव भी आ चुका है और नीचे बेस भी हमारे पास गिवन है ट्वेल्व, तो हम इजीली इसका आंसर लिख सकते हैं फाइव पौना ट्वेल्व आंसर। ओके स्टूडेंट्स, आज के लिए इतना ही। अब हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सम्स के साथ मिलते हैं। Okay, bye, good bye.